हेलो दोस्तों, कैसे उम्मीद करते अच्छे होंगे। मैं नबील अहमद आज फिर से इस प्लेटफॉर्म के ज़रिए से आपसे बात करेंगे। और बात हमारा जो चैनल है, एक्चुअली ये पर्सनल चैनल है, तो कभी-कभी इंटरटेनमेंट का भी फ्राइडे उडे को कहीं जाता हूँ तो वहाँ पे मैं शूट करता हूँ तो ब्लॉग डाल देता हूँ, वो भी देखा करें। और टाइम के वजह से आपको पता है कि प्रोजेक्ट जब रनिंग पिक पे होता है तो बहुत ही टाइम ही नहीं, एक दिन फ्राइडे का टाइम मिलता है। जैसे आज एग्जांपल, आज फ्राइडे का मैंने सोचा चलें आज भी बात कर लेते हैं। ये अच्छा प्लेटफॉर्म है जहाँ से आप लोगों से और एक इंटरटेनमेंट भी कह सकते हैं और रिफ्रेश भी हो जाता है इन्फॉर्मेशन। तो आप लोग लाइक या सब्सक्राइब कर, करेंगे अगर ज़्यादा से ज़्यादा, जाहिर सी बात है हम इंकरेज होंगे, थोड़ा सा MOTIVATION मिलेगा और चलो इतना ज़्यादा हो रहा है। एनीवे, आज का जो टॉपिक हम बात करने वाले हैं वो वीकली, जो लोग बिगनर हैं, जो safetyofficer ज्वाइन किए हैं या किसी भी कंपनी में और साइड उनको मिला है, तो आपको डॉक्यूमेंटेशन पे भी ध्यान देना चाहिए, क्योंकि डॉक्यूमेंटेशन एक आपका प्लस पॉइंट है, क्योंकि आपको दोनों को पैरेलल लेके चलना पड़ता है। बहुत से डॉक्यूमेंट्स हैं, मगर आज हम सिर्फ वीकली रिपोर्ट पे बात करेंगे। हम कोई फॉर्मेट वॉर्मेट हम नहीं दिखा रहे हैं, कंपनी वाइज डिफरेंट हो सकता है, मगर जस्ट जो मैं बोल रहा हूँ उस पर आप ध्यान दें। ये इन्फॉर्मेशन आपको कलेक्ट करना पड़ सकता है और वहाँ पे आपको एंट्री करना पड़ सकता है और अपने मैनेजमेंट को देना पड़ सकता है। फॉर एग्जांपल, सबसे ऊपर में आपका प्रोजेक्ट का और डेट होगा, किस डेट से किस डेट तक आप बना रहे हैं, ठीक है। आपका ए, ए, कितना मैन पावर है आपके साइट पे, कितना आपका सेफ मैन आवर है, कितना क्यूमुलेटिव मैन आवर है, नंबर ऑफ एक्सीडेंट कितने हुए हैं, नंबर ऑफ इंसिडेंट कितने हुए हैं, नियर मिस कितने हुए हैं, नंबर ऑफ सिक लीव कितने हुए हैं, ऑब्जर्वेशन कितने हैं, आपने कितनी बार ट्रेनिंग दिया है, कितनी बार इंडक्शन दिया है। ये जस्ट हम वर्बली हम बता रहे हैं, ये इन्फॉर्मेशन हो कितना रिपोर्टिंग किया है नियर मिस, कितना क्लोज किया है, कितना टोटल ऑब्जर्वेशन आया है आपके वीक में, और कितना ऑब्जर्वेशन आप क्लोज किया है, कितना ऑब्जर्वेशन ओपन है और कितना परसेंटेज आपने क्लोज किया है।
देना पड़ सकता है।
इस तरह का फॉर्मेट आपके अलग-अलग कंपनी में कहीं भी रहेंगे तो ये बेसिक रहता ही है। कॉन्ट्रैक्टर और सब कॉन्ट्रैक्टर का अलग-अलग भी हो सकता है। ट्रेनिंग में कितने भी या टीबीटी में कितने अटेंडेंस थे, वो अटेंडेंट थे, वो भी आपको देना पड़ सकता है। तरीके से कौन-कौन से इक्विपमेंट चल रहे हैं, कितने चेकलिस्ट फिल हुए हैं आपका है, और कितना बाकी है।
उसी जो नहीं हो
तरीके से कुछ आप दे सकते हैं कि क्या आपके साइट पे कोई ऐसा विजिट हुआ, कितने वॉक थ्रू हुए, वल्नरेबल जैसे कि कोई ऐसा चीज़, जैसे for example the workers are working in alone, हैं, एलोन वर्किंग, तो ये एक वल्नरेबल एरिया हो गया। कोई गुड प्रैक्टिस अगर आपने किया है तो गुड प्रैक्टिस दे सकते हैं। किया फॉर एग्जांपल, है ना, ऑल इक्विपमेंट और tools are the inspected in the last week. Each equipments are working with the valid licence and training certificate. कुछ इस तरीके से बोल सकते हैं। इस तरीके से जो भी गुड प्रैक्टिस आपने मतलब किया है वो आप वहाँ पे डाल सकते हैं। ये भी के बाद फिर आपका सिग्नेचर हो सकता है, आपके मैनेजर का सिग्नेचर होता है, डेट हो सकता है। ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है जो हमारे जहन में अभी जस्ट माइंड में है, मैं आपको एक्सप्लेन। ये हो सकता है कंपनी वाइज थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंट हो जाए, मगर ये एक जनरल इन्फॉर्मेशन है जो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है जब आप जा रहे हैं। तो यहाँ पे आपको ये भी जानना होगा कि सेफ मैन आवर कैसे निकालते हैं। अब ये पहले अगर आप देख सकते हैं, पिछला video भी है और किसी दूसरे का बहुत सा ऐसा video यूट्यूब पे मिल जाएगा आपको। तो ये बेसिक इन्फॉर्मेशन है वीकली रिपोर्ट के बारे में, और भी डेप्थ इसमें है। तो I hope this will be helpful for all of you. Okay, thank you.